जर्नल एंट्री, ये इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का है। एक तो सभी क्वेश्चन में सबसे बड़ी समस्या पता क्या रही, आप सिंपल सा ए बी सी डी का नाम लिख लेते हैं, कंपनी का नाम जो रखा गया ऐसा रखा गया कि कॉम्प्लिकेशन क्रिएट हो। कहता है conversion 8 lakh fully paid equity share 10 rupees each into stock 4 lakh and balance 12% convertible debenture. कहता है 8 लाख वाले जो शेयर थे ना इक्विटी शेयर, उसको पहले हम क्या कर रहे हैं, कन्वर्जन कर रहे हैं। अब कन्वर्जन चैप्टर आपने डिबेंचर में पढ़ा है, कैसे करते कन्वर्जन। तो अभी कोई हमारा फायदा नुकसान नहीं है, अभी इस एंट्री में सिर्फ कन्वर्जन हो रहा है। तो हम पुरानी इक्विटी शेयर को हम क्या कर देंगे, entry number 1 equity share capital, ये ओल्ड वाला है सर, कितने का था, और 2 हमने न्यू वाला इक्विटी शेयर कैपिटल कर दिया है, न्यू वाला कितने, क्वेश्चन में कहता है 4 लाख का, और बैलेंस को क्या कहता है ये 12% डिबेंचर कर दिया इसने, कितने balance, 4 lakh, no profit no loss. पहली एंट्री में डाउट बताइए टोटल। आगे कहता है कॉन्सोलिडेट। कॉन्सोलिडेट का मतलब क्या, कहने का मतलब होता है कि 1,60,000 फुल्ली पेड इक्विटी शेयर, 1,60,000, 8 लाख में से तो हमने 4 लाख ये किया। कहता है कॉन्सोलिडेट 1,60,000 फुल्ली पेड इक्विटी शेयर 2.5 रुपए एक कर दिया हमने, इंटू 40 lakh fully paid equity share 10 rupees each. Sir सबसे पहले कॉन्सोलिडेट का मतलब समझो। कॉन्सोलिडेट करने का मतलब क्या होता है सर कि आपका जो इक्विटी शेयर है, आपके हर एक एंट्री, आप पहली बात जब ऐसे आ जाए ना जनरल एंट्री तो ये सब आपस में अलग अलग है, किसी से मिलता जुलता नहीं है। कहता है हमारे पास एक, चलिए दोबारा पर, कहता है हमारे पास 160 लाख का fully paid up equity share है, 160 लाख फुल्ली पेड अप 2.5 रुपए, तो 160 लाख, ठीक है, और इनटू में 2.5, यानी अभी हमारा शेयर जो है छोटा शेयर है, 2.5 रुपए की एक औकात है इसकी, तो मल्टीप्लाई 160 से करें तो कितने आते हैं, 400 लाख, ठीक है। कॉन्सोलिडेट करने का मतलब है, इसका कॉन्सोलिडेशन करने का मतलब है कि भैया इसको ना आप मर्ज कर दीजिए, ये ढाई ढाई रुपए के बड़े छोटे शेयर हैं, इस शेयर को 10 रुपए का एक बना दीजिए। सवाल में कहता है इस शेयर्स को कितने का बना दीजिए आप, 10 का। जब 10 का आप बनाएंगे ना तो ऑटोमेटिक ये रहेगा वैल्यू इतनी 400 लाख ही रहने वाला है, वैल्यू 400 लाख ही रहेगा, लेकिन 10 का होगा तो कितना बन जाएगा ये, यानी हमारा फायदा नुकसान नहीं है, हमारा सबसे पहले आ जाएगा इक्विटी शेयर कैपिटल ओल्ड वाला, दैट इज आपका 400 लाख, और टू अगेन आ जाएगा इक्विटी शेयर कैपिटल न्यू वाला, और वो भी 400 लाख। दो चीजें ध्यान रखिएगा, एक होता है हमारा कंसोलिडेट करना है तो छोटे नंबर शेयर्स को बड़े में कन्वर्ट कर दें, एक होता है स्प्लिट करना। स्प्लिट करने का मतलब जैसे 10 वाले को मैंने कर दिया 2 रुपए का एक शेयर, तो इसको बोला जाता है स्प्लिट करना। चाहे हम शेयर्स को मर्ज कर दें, चाहे हम शेयर्स को स्प्लिट कर दें, रुपए टर्म्स में उतना ही रहेगा, कंपनी को नो प्रॉफिट नो लॉस होने वाला है। कहता है सब डिवीजन, सब डिवीजन का मतलब स्प्लिट ही हो गया। सब डिवीजन 40 लाख का जो हमारा 11% प्रेफरेंस शेयर था 50 रुपए का ईच, हमने उसे क्या करा, उसे 10 रुपए का कर दिया, छोटा कर दिया मैंने। अब पहले कितने का था 50, अब 10 का हो गया। तो सब सब डिवीजन कह लो चाहे स्प्लिट कह लो, बात एक ही है। तो अब हमारा क्या होगा, यहाँ फायदा नुकसान कुछ भी नहीं हुआ। अगर आप फिर से ध्यान से देखो तो आपके पास 50 वाला था, तो आपका ध्यान से देखोगे तो 40 लाख का था इंटू में 50, तो कितने हो गए 200 लाख। अब कहता है ये 200 लाख ही रहेंगे अभी भी, लेकिन तुम्हारे शेयर्स की वैल्यू कम कर देंगे 10, तो आपका ये कितना हो जाएगा, अगर ये 200 लाख है और इसे 10 करोगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, 200 लाख होगा, 2000, 20 लाख था ना, नहीं दो, 2000 लाख, पांच, 2000 लाख होगा। 40 लाख इंटू 50 कितने होते हैं, 200 होगा, 2000 होगा। ये गलत ले लिया इन्होंने। कहता है division sub division 40 lakh fully paid up 11% preference share 50 रुपए ईच इंटू 200 लाख फुल्ली पेड प्रेफरेंस शेयर 10 रुपए एक, तो 200 लाख, अच्छा 200 लाख ये भी नंबर है, मैं रुपीस समझ बैठा। तो आपके पास पहले 40 था, इंटू में क्या था 50 था, तो ये कितने दो, 2000 लाख हो गए। बोलता है अब भी आपके 2000 लाख ही रहेंगे, लेकिन फर्क होगा कि ये 10 वाला हो जाएगा। तो आपको सिंपल सी पता है 10 वाला होगा तो ये कितने हो जाएंगे, 200 लाख हो जाएगा। तो फर्क कुछ नहीं पड़ा आपका, पहले आ जाएगा कितने परसेंट प्रेफरेंस शेयर, पहले भी 11 था अब भी 11, 11% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कौन से वाला सर, ओल्ड वाला, टू 11% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कौन से वाला सर, न्यू वाला। और यहाँ पे कितना आना है सर, 2000 लाख। मैं इस पेपर को ऐसा पेपर बोलूंगा ना जिसमें कि बच्चों की नॉलेज को टेस्टिंग नहीं किया गया, कुछ भी नहीं किया गया, बस कर लिया गया कि भाई दे दो बच्चों को पेपर।
लास्ट टाइम का देखा जाए तो 2000 लाख। चलिए लास्ट एंट्री देख के खत्म करते हैं। कहते हैं कन्वर्जन 12% प्रेफरेंस शेयर जो था हमारा कितने का था, 2000 का, उसे हमने कन्वर्ट कर दिया, और रुपीस की बात कर रहा है ये 20 लाख, उसे 13% में प्रेफरेंस शेयर में कन्वर्जन कर दिया एक लाख, आ, मतलब 12 लाख, और रिमेनिंग को हमने फिर से हमने क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर में कर दिया। तो सबसे पहले हमारे पास 12% प्रेफरेंस शेयर लिख लो, कितना लिखेंगे, 20 लाख, कुछ है सवाल में इसमें। और 2 क्या कर दिया हमने, एक नया शेयर दिया दैट इज 12%, 13% कितने, 12 लाख, और 2 में दे दिया हमने क्या, न्यू क्यूमुलेटिव 14%, बाकी का 14% कितने हो गए, रिमेनिंग बोल दिया तो 8 लाख ही होंगे भाई साहब। पहला को, ये जो चौथा क्वेश्चन है पूरी तरीके से डन कर लिया। अब इसका और वाला पार्ट भी देख लेते हैं कि और वाले पार्ट में क्या क्या पूछा गया था। हम फोर्थ क्वेश्चन पूरी तरीके से खत्म कर लेंगे।